Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं ब्लाउज Boat neck design बनाना बता रही हूँ। बैक नेक मैं डिज़ाइन बताऊंगी। तो ये देखिए, यहाँ मैं ब्लाउज़ की मैं कटिंग कर ली हूँ। थर्टी सिक्स साइज़ का ये ब्लाउज मैं बना रही हूँ। तो इसकी लंबाई मैं ली हूँ फिफ्टीन इंच और शोल्डर में ली हूँ सेवन पॉइंट फाइव इंच और आर्म होल में ली हूँ सेवन इंच। बोट नेक में आर्म होल ज़्यादा लिया जाता है। और थर्टी सिक्स का चौथा भाग नाइन इंच, उसमें टू इंच में सिलाई के लिए रख के इलेवन इंच पे मैं निशान लगाई हूँ। और कमर है थर्टी टू, तो उसका भी चौथा भाग ली हूँ और टू इंच सिलाई के लिए रखी हूँ। अब देखिए, यहाँ मैं मेन कपड़े को थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेते हुए मैं कटिंग कर ली हूँ। यहाँ मैं नेक की चौड़ाई का मैं निशान लगा रही हूँ। देखिए फोर पॉइंट फाइव इंच पे, फोर पॉइंट फाइव इंच पे मैं नेक की चौड़ाई रख रही हूँ। और डिज़ाइन बनाने के लिए देखिए ऊपर से मैं थ्री पॉइंट फाइव इंच पे मैं निशान बना रही हूँ और उस निशान को ऐसे बॉक्स जैसा बना के ऐसे बना लेंगे और फिर नीचे टू इंच का एक निशान लगाएंगे और फिर उस निशान से नीचे के साइड हम फोर पॉइंट फाइव इंच से थोड़ा सा कम लेंगे या फोर इंच भी ले सकते हैं। और फिर नीचे टोटल नेक की लंबाई में टेन पॉइंट फाइव इंच ले रही हूँ, तो एक निशान वहाँ बना के फिर इसको भी हम बॉक्स जैसा तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए ऐसे हमको दो बॉक्स तैयार करना है। उसके बाद देखिए यहाँ मैं शोल्डर से मैं हाफ इंच ऐसे डाउन मैं कर रही हूँ, शोल्डर को ऐसे करना है। अब यहाँ बोट नेक का शेप देना है। ये ऊपर वाले बॉक्स में ऐसे बोट नेक का शेप देंगे ऐसे, और फिर नीचे वाले बॉक्स में देखिए मैं ऐसे डिजाइन का शेप दे रही हूँ ऐसे। देखिए ये मैं डिजाइन का मैं शेप यहाँ बना रही हूँ। अब इसी निशान पे हमको कटिंग कर लेना है। तो कटिंग सिर्फ लाइनिंग वाले कपड़े पर ही हम करेंगे, मेन कपड़े की कटिंग नहीं करेंगे अभी। ऐसे एकदम निशान पे ही कटिंग करना है। अब ये जो बीच वाला कपड़ा है इसको छोड़ देंगे और फिर ऊपर वाले निशान पे हम ऐसे कटिंग कर लेंगे। ये देखिए ऐसे कटिंग कर लेना है। अब उसके बाद से देखिए यहाँ ऊपर से शोल्डर को भी कटिंग कर लेना है, हाफ इंच जो नीचे के साइड में निशान लगाई थी। अब देखिए अब दोनों को एक साथ अटैच करेंगे। तो सबसे पहले हम दोनों पार्ट को ऐसे खोल लेंगे और खोलने के बाद इसको अच्छे से बराबर में मिलाते हुए हम पहले पिन से इसको सेट कर लेंगे। पिन से सेट करने के बाद कपड़ा इधर उधर नहीं होता है और बीच में कहीं सिकुड़न भी नहीं आती है। तो यहाँ मैं पिन से मैं इसको सेट कर ले रही हूँ ऐसे देखिए। और पिन से जब सेट कर लेंगे उसके बाद से हम सबसे पहले ये बीच वाले डिजाइन पर सिलाई लगाएंगे। ऐसे बीच वाले डिजाइन पर पहले सिलाई लगा लेंगे। हाफ इंच इतना कपड़ा रखते हुए सिलाई लगाना है।
ऐसे देखिए, कॉर्नर पे अच्छे से सिलाई लगाएँगे, एकदम डिजाइन के शेप में ही सिलाई लगाना है। अब यहाँ से हम इसको बाहर निकाल लेंगे और फिर ऊपर से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से जब हम सिलाई लगाएंगे तो पूरे हम ऊपर और नीचे और दोनों साइड का भी हम सिलाई लगा के दोनों को एक साथ अटैच कर लेंगे, मेन कपड़े को और अस्तर वाले कपड़े को। यहाँ भी हाफ इंच इतना कपड़ा हम रखते हुए सिलाई लगाएंगे। ऐसे देखिए, चारों साइड से हमको सिलाई लगाना है। नीचे के साइड भी वैसे ही सिलाई लगा लेना है। कपड़े को बराबर में मिलाते हुए ही सिलाई लगाना है। यहाँ मैं पूरे किनारे पर मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। यहाँ से देखिए, यहाँ से मैं एक्स्ट्रा कपड़ा जो दिख रहा है उसको मैं कटिंग कर रही हूँ। नीचे वाले साइड का भी कपड़ा हमको कटिंग करना है, फिर दूसरे वाले साइड का भी कपड़ा कटिंग कर लेना है। ऐसे चारों साइड का कपड़ा कटिंग करके निकाल लेना है। अब बीच वाले कपड़े को भी कटिंग करना है। तो ये देखिए, पहले कॉर्नर से हम कट कर लेंगे और फिर वहीं से हम कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो ये बीच वाला कपड़ा भी अच्छे से कटिंग करना है, एकदम डिजाइन के शेप में। जो सिलाई लगाए हैं उस सिलाई के नीचे नीचे कटिंग करना है, सिलाई ना कटे। देखिए ऐसे। अब इसकी मैं कटिंग कर ली हूँ। अब इसको ऐसे बीच से फोल्ड करके अब हम पेपर पेस्टिंग लेंगे और पेपर पेस्टिंग को भी हम फोल्ड करके ऐसे रखेंगे और रखने के बाद हम उसी शेप में हम निशान बना लेंगे जिस शेप में हम ब्लाउज का निशान डिजाइन बनाए हैं। और 1.5 इंच इतना एक्स्ट्रा बुकरम लेते हुए और हमको कटिंग कर लेना। और कटिंग करने के बाद देखिए, ये मैं एक अस्तर वाले कपड़े पर उसको मैं पेस्ट कर ली हूँ। और पेस्ट करने के बाद एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करके थोड़ा थोड़ा कपड़ा रखते हुए ऐसे उसको अंदर के साइड फोल्ड करके और सिलाई लगा लेना है। किनारे से सिलाई लगा लेंगे और ऊपर से भी हल, हल्का सा फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे। अब सिलाई लगा लेने के बाद देखिए, इसको हम ऊपर रखेंगे और एकदम सेंटर से सेंटर मिलाते हुए यहाँ पिन से पहले हम सेट कर लेंगे। ये देखिए ऐसे जो अंदर वाला कपड़ा जो कटिंग हुआ था उसके ऊपर रखना है और एकदम सेंटर से मिलाएंगे, इधर उधर ना हो। और पिन से पहले सेट कर लेंगे और सेट करने के बाद देखिए इसको पलट के और फिर हम यहाँ सिलाई लगाएंगे। ऐसे देखिए, यहाँ भी हाफ इंच इतना कपड़ा रखते हुए हम सिलाई लगाएंगे।
कॉर्नर पे अच्छे से सिलाई लगा लेना है। ये देखिए ऐसे। अब ये सिलाई लगाने के बाद देखिए पिन को निकाल के और ये जो अस्तर वाला बीच वाला जो कपड़ा है इसको भी कटिंग करके हम निकाल देंगे। और कपड़े की कटिंग करने के बाद हम पूरे नेक में हम छोटा छोटा कट लगाएंगे। कॉर्नर में अच्छे से ही कट लगाना है। कट लगाने से बहुत फिनिशिंग के साथ इसको जब हम पलटते हैं तो बहुत अच्छे से पलट जाता है ये। तो यहाँ मैं पूरे नेक में मैं कटिंग लगा ली हूँ। अब इसको हम पलट के और किनारे किनारे पर हम सिलाई लगाएंगे। ऐसे पलटते जाएंगे और एकदम किनारे पर सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखिए ऐसे एकदम किनारे किनारे सिलाई लगाना है। अच्छे से कॉर्नर को निकाल के और फिर सिलाई लगाएंगे। देखिए यहाँ मैं अंदर के साइड पलट के और मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब इसके बाद से देखिए ऊपर वाले नेक पर मैं ये उरेब पट्टी की मैं कटिंग की हूँ, उसको मैं लगा रही हूँ। ऐसे उरेब पट्टी कटिंग करके और उसको लगा लेना है। अस्तर वाले कपड़े पर कटिंग करके और फिर अंदर के साइड फोल्ड करके और फिर सिलाई लगा लेना है। ऐसे देखिए यहाँ मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब देखिए यहाँ बैक पार्ट में हम दो टक्स लगाएंगे तो उसको देखिए ऐसे बीच से फोल्ड करके और मैं टक्स भी लगा ली हूँ। अब नीचे कमर पट्टी लगाना है तो कमर पट्टी भी मैं लगा रही हूँ। देखिए ऐसे उसको पलट के और एक सिलाई लगा के फिर अंदर के साइड फोल्ड करके और एक सिलाई और लगा लेंगे। यहाँ मैं कच्ची सिलाई लगा रही हूँ। यहाँ तुरपाई कर लेना है। अब देखिए यहाँ मैं डिज़ाइन बनाने के लिए मैं ये कपड़े का टुकड़ा ली हूँ और इस टुकड़े को टू बाई टू में ऐसे कट कर लेना है। और कट करने के बाद देखिए इसको ट्रायंगल में ऐसे फोल्ड करके और फिर सिलाई लगाना है। स्क्वायर में कपड़ा कट करना है टू बाई टू का और फिर ट्रायंगल में दो बार फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके ऐसे सिलाई लगा लेंगे नीचे की साइड। देखिए ऐसे मैं यहाँ ऐसे सिक्स पीस को मैं रेडी की हूँ। ऊपर जितना अटैच हो सके उतना रेडी कर लेना है। अब इसके बाद से देखिए इससे बड़ा बड़ा हमको दो पीस लेना है। इस इसमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग कर लेंगे। अब देखिए मैं दूसरा कपड़ा ली हूँ तो यहाँ हमको थ्री बाई थ्री का पीस कटिंग करना है। थ्री बाई थ्री का हम स्क्वायर में पीस कट करेंगे तो ऐसा हमको चार पीस कट कर लेना है। देखिए ऐसे और इसको भी ट्रेंगल में ही फोल्ड करके सिलाई लगाना है। देखिए ऐसे सिलाई लगा के ऐसे देखिए इसको हम पलट लेंगे, ऐसे पलट लेंगे और किसी नुकीले चीज़ से इसको ऐसे हम निकाल लेंगे। तो ऐसे हमको चार या पाँच पीस रेडी कर लेना है। ये थोड़ा सा बड़ा रहेगा, ये मैं थ्री बाई थ्री का मैं ली हूँ। अब देखिए ये जो ट्रेंगल है उसको हम यहाँ ऊपर अटैच करेंगे, ऐसे रखते जाएंगे और फिर अटैच करते जाएंगे। और जो मैं पलटी हूँ वैसे ट्रेंगल वाला, उसको मैं सुई धागे की सहायता से मैं इसमें अटैच करूँगी। तो यहाँ मैं ट्रेंगल को अटैच करके मैं उसके ऊपर से मैं लेस लगा रही हूँ। देखिए पूरे नेक में लेस लगा लेना है ऐसे। देखिए यहाँ कॉर्नर पे लेस को थोड़ा सा फोल्ड करके लगाएंगे, एक छोटा सा प्लेट डालेंगे तो उसकी फिनिशिंग अच्छी आती है। अब लेस के दूसरे वाले साइड भी सिलाई लगा लेना है। अब ऊपर वाले नेक पर भी ऐसे ही हम लेस को अटैच करेंगे। यहाँ भी लेस के दोनों साइड सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए ऐसे। देखिए यहाँ मैं इसको सुई धागे की सहायता से मैं इसको अटैच कर ली हूँ। अब ये ब्लाउज़ का बैक नेक रेडी हो गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.